Diwali special आज बना रही हूँ Chandrakala mithai तो मैं पहली बार ही बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है। तो एक कप में मैं दो ही Chandrakala mithai बन के तैयार होगी। तो यहाँ पर चुटकी भर मैंने यहाँ पर नमक डाला हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पर घर का बना हुआ घी डाला हुआ है दो चम्मच मोइन के लिए। अगर यहाँ पर घी आप डालिएगा तो ये बहुत ही खस्ता चंद्रकला बन के तैयार होती है। तो मैं तो पहली बार ही बना रही हूँ, लेकिन जब बना के रेडी हुआ तो बहुत ही टेस्टी और अच्छी बनी हुई थी। तो ये देखिए मोइन हमारी कैसे पहचाने कि ये अच्छी तरह से मिल चुकी है। तो इस तरह से जब मुट्ठी में लेके बंद हो जाए तो समझ जाइए कि हाँ हमारी मोइन परफेक्ट डली हुई है। अगर नहीं तो आप थोड़ा सा और घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर दो तीन चम्मच ही पानी लेना है, क्योंकि अगर पानी आपका ज़्यादा हो जाएगा तो ये गीला होने की संभावना हो जाती है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला हुआ था। तो यहाँ पर पूड़ी का जो आटा होता है उससे भी थोड़ा सा टाइट डो बना लेना है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से डो बना के तैयार कर लिया हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पर पाँच मिनट के लिए रेस्ट में रखा हुआ है। तो मैं स्टफिंग का तैयारी मैंने यहाँ पर बाज़ार से ही कुछ ड्राई फ्रूट्स की मिठाइयाँ मंगवाई थी, तो इसीलिए मुझे स्टफिंग बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर चार मिठाई ली हुई थी। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर इसे अच्छी तरह से चम्मच की मदद से मिला लिया हुआ है। तो देखिए हमारी स्टफिंग भी तैयार है। तो ये बहुत ही झटपट बन के तैयार भी हो गई थी, क्योंकि स्टफिंग बनाने का टेंशन नहीं था। तो उसके पाँच मिनट रेस्ट रखने के बाद देखिए अब यहाँ पर डो को हमें थोड़ा सा और मिला लेना है। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर डो को अच्छी तरह से मिला लिया हुआ। उसके बाद मैंने यहाँ पर लोई तैयार कर लिया हुआ था। यहाँ पर लोई जैसा पूड़ी बनाते हैं उसी तरह का लोई बना लेना है। तो मैंने यहाँ पर चार लोई बन के तैयार हो चुकी है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर पूड़ी के आकार में बेल लेना है, एकदम पतला सा। तो उसके बाद मैं यहाँ पर बेल ले रही हूँ ठीक से। उसके बाद यहाँ पर कटोरे की मदद से यहाँ पर एक शेप दे दूँगी ताकि ये परफेक्ट चंद्रकला बन के तैयार हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर इस तरह का एक कटोरी लिया हुआ है। तो इस कटोरी की मदद से मैंने यहाँ पर एक शेप दिया हुआ है। तो इस तरह से हमें शेप दे देना है। तो ये देखिए साइड वाला सब हटा के आप एक और लोई तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए मेरे यहाँ पर बन के तैयार हो चुकी है। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो स्टफिंग के लिए तैयार किया हुआ था तो उसे मैंने यहाँ पर डाल दिया है। बीच बीच में यहाँ पर दे देना है। स्टफिंग आप अपने हिसाब के अनुसार दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच के जैसा ही दिया हुआ था। उसके बाद यहाँ पर साइड साइड में पानी लगा लेना है ताकि ये जब हम दूसरी पूड़ी इसके ऊपर लगाएं तो ये अच्छा आसानी से चिपक जाए। तो यहाँ पर इसे भी देखिए इस तरह से हमें पानी लगाना है चारों तरफ से। तो देखिए इस तरह से हल्के से पुश करके दबा लेना है। उसके बाद इस तरह से चारों तरफ से हमें दबा दबा कर देखिए, इस तरह से बना लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक शेप देना है इस तरह से हाथों से। ये देखिए, मैं तो पहली बार बना रही हूँ, लेकिन ये फिर भी अच्छा ही शेप बना हुआ था और अच्छी तरह से ही बन के तैयार हो चुकी थी। लेकिन बाद में मुझे अफसोस हुआ कि मैं थोड़ा सा और मैदा ले लेती तो और कुछ बन के तैयार हो जाते। तो लेकिन पहली बार बना रही थी तो डर भी लग रहा था कि अच्छे बनेंगे या नहीं बनेंगे, लेकिन ये बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार हो सक गई थी। तो इसे भी आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए, ये परफेक्ट बन जाती है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो देखिए, हमारी एकदम परफेक्ट शेप बन के तैयार हो गई थी। तब इसे मैंने यहाँ पर मीडियम फ्लेम में मैंने यहाँ पर फ्राई किया हुआ था। एकदम लो टू मीडियम रखना है तेल को। तो ये देखिए इस तरह से उसके बाद इसे एकदम अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। देखिए इस तरह से जब कलर आ जाए तो परफेक्ट बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए हमारे यहाँ पर Chandrakala mithai भून चुकी है। तो मैंने यहाँ पर बचे हुए मिठाई का ही जो रस बचा हुआ था तो मैंने उसे रख लिया था, तो उसे को मैंने यहाँ पर से डाल दिया है। तो ये एकदम परफेक्ट चंद्रकला शेप और बन के तैयार हो चुकी है मिठाई। तो आप लोग को कैसी लगी है मिठाई तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो मैंने यहाँ पर सर्व कर दिया है। मैंने यहाँ पर ऊपर से कुछ फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर और सारी मिठाइयाँ रखी हुई हैं, इसमें से आपको कौन ज़्यादा अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब।